प्रिय विद्यार्थियों, पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि ट्रांजिस्टर क्या है, उसके स्ट्रक्चर कैसा है, उसकी आपके पास संरचना कैसी है, उसका प्रचालन कैसे होता है, ऑपरेशन कैसे होता है और करंट एम्पलीफिकेशन किस प्रकार से हम लिखते हैं अलग अलग कॉन्फ़िगरेशंस में। तो एक तरह से हमने बात की कि ट्रांजिस्टर को सर्किट के जो बहुत सारे संयोजन अभिविन्यास हैं, कॉन्फ़िगरेशंस हैं, वो डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन हो सकते हैं और उनके अलग अलग रिलेशन होंगे, उनके वोल्टा धारा के संकेतन अलग अलग होंगे, किस प्रकार से उनके एच पैरामीटर्स लिखे जाएँगे, तो ये सब हम आज इस लेक्चर में देखेंगे। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ट्रांजिस्टर के हमने देखे थे तीन भाग थे, आधार, उत्सर्जक आधार और संग्राहक। तीन कौन कौन से? उत्सर्जक जिससे इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है, आधार से होकर वो कहाँ एकत्रित किए जाते हैं, संग्राहक में एकत्रित किए जाते हैं। तो इस प्रकार से एक धारा प्रचालन की युक्ति है आपका ट्रांजिस्टर और इसको तीन कॉन्फ़िगरेशन में यूज़ किया जाता है। जैसे उसके तीन पॉइंट हैं कॉमन, तीन टर्मिनल उसके कॉमन हैं, हो सकते हैं। तो एक पहला है उभयनिष्ठ आधार, दूसरा है उभयनिष्ठ उत्सर्जक, तीसरा है उभयनिष्ठ संग्राहक। तो तीन अलग अलग परिपथ संयोजनों में हम ट्रांजिस्टर का उपयोग कर सकते हैं और इन अलग अलग संयोजनों की क्या खासियत है, उनके वोल्टा धारा संबंध क्या हैं, उनके एच पैरामीटर्स क्या हैं, किस तरह से उनके अभिलाक्षणिकों को अध्ययन किया जाता है, तो ये सब हम आगे और अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले अब हम देख रहे हैं कि इनके परिपथ कैसे बनाए जाते हैं। कि मेरे पास दो प्रकार के ट्रांजिस्टर हैं, तो ये जो लेफ्ट साइड आप में आपको दिखाए गए हैं ये पीएनपी ट्रांजिस्टर के लिए परिपथ हैं और जो राइट साइड में दिखाए गए हैं वो हैं आपके पास एनपीएन ट्रांजिस्टर के लिए परिपथ। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आपके पास हमने ये देखा था, जब प्रचालन की बात की थी हमने ट्रांजिस्टर के, तो हमने ये देखा था कि उत्सर्जक आधार संधि को हमेशा अग्र बायस दी जाती है और आपके पास संग्राहक और जो आधार संधि है उसको कौन सी बायस दी जाती है, रिवर्स बायस। यानी उत्सर्जक हमेशा फॉरवर्ड बायस में होगा और संग्राहक हमेशा रिवर्स बायस में होगा अगर हम ट्रांजिस्टर ऑपरेशन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपके पास जो पीएनपी ट्रांजिस्टर है, तो उस पीएनपी में एमीटर और कलेक्टर दोनों ही किस प्रकार के होंगे, पी प्रकार के होंगे। अब ये दोनों ही पी प्रकार के हैं और इसको मुझे अग्र बायसित करना है, तो मैंने किससे जोड़ा है, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा है और बेस को फिर किससे जोड़ा, नेगेटिव से। कलेक्टर पी टाइप है, इसको मुझे रिवर्स बायस देनी है, तो मैंने इसको किससे जोड़ा है, बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से। तो एक तरह से ये और ये बेस टर्मिनल मैंने दोनों में कॉमन रखा है, तो एमीटर और बेस इनपुट टर्मिनल हो गए हैं और कलेक्टर और बेस यहाँ हो गए आउटपुट टर्मिनल। और जो बायसिंग वोल्टेज दी जाती है उसको हम दिखाते हैं वीईई से दिखाया है यहाँ पे, और यहाँ पे बायसिंग वोल्टेज को दिखाया है वीसीसी से, क्योंकि यहाँ बायसिंग किसको दी जा रही है, एमीटर को, यहाँ किसको दी जा रही है, कलेक्टर को। और एमीटर और बेस के बीच जो वोल्टेज डेवलप हुआ है इस वजह से उसको हम कहते हैं वीईबी, और कलेक्टर और बेस के बीच जो वोल्टेज डेवलप हुआ है वो कितना है, वीसीबी है।
धारा जो एमीटर में है वो है आई और जो कलेक्टर में जा रही है वो है आईसी। अब इसी तरह मैं एनपीएन ट्रांजिस्टर का देख रही हूँ, उभयनिष्ठ आधार परिपथ, तो इसमें मुझे एमीटर को देनी है फॉरवर्ड बायस, और चूंकि ये एनपीएन है यानी एन है तो इसलिए इसको किसके जोड़ा है एमीटर को नेगेटिव से, और इसलिए अपने आप ही स्वतः ही जो बी है वो किससे जुड़ जाएगा, बेस किससे जुड़ जाएगा, प्लस से। अब कलेक्टर को मुझे रिवर्स बायस देनी है तो और ये एन प्रकार का है इसलिए मैंने इसको किससे जोड़ा है, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से। पुनः बायसिंग वोल्टेज यहाँ किसको दी गई है, एमीटर को तो वी ई, यहाँ कलेक्टर को बायसिंग वोल्टेज दी गई है इसलिए वी सी सी। एमीटर पे बहने वाली करंट आई, कलेक्टर पे बहने वाली करंट आई सी, एमीटर और बेस के बीच डेवलप्ड वोल्टेज कितनी हो गई वी ई बी, कलेक्टर और बेस के बीच डेवलप्ड वोल्टेज कितनी हो गई वी सी बी। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं उभयनिष्ठ उत्सर्जक के लिए, दोनों परिपथ किसके लिए थे, उभयनिष्ठ आधार के लिए थे। अब हम देख रहे हैं उभयनिष्ठ उत्सर्जक के लिए, तो उभयनिष्ठ उत्सर्जक के लिए पुनः यहाँ बेस आपके पास पी एन पी है, मुझे एमीटर को कौन सी बायस देनी है आपके पास, फॉरवर्ड बायस, ये पी टाइप है तो पी टाइप है तो इससे जोड़ दिया पॉजिटिव से, तो स्वाभाविक है बेस किससे जुड़ जाएगा, नेगेटिव से, क्योंकि इसको फॉरवर्ड बायस देंगे बेस को, और बेस एन प्रकार का है इसलिए नेगेटिव से जुड़ा, और जो एमीटर है वो पी प्रकार का है इसलिए प्लस से जुड़ गया। तो बेस एमीटर कौन सी बायस हो गई, फॉरवर्ड बायस। इसी तरह यहाँ कलेक्टर एमीटर को हम देंगे रिवर्स बायस, कलेक्टर है आपके पास पी, तो यहाँ से आपके पास ये पी, ये कलेक्टर को रिवर्स बायस देनी है क्योंकि बेस और जो कलेक्टर है दोनों का एक जैसा है, जो अपद्रव्य, अपद्रव्यता सांद्रता है वो एक जैसी है कलेक्टर और बेस की। कलेक्टर और बेस दोनों यहाँ कौन से होंगे, पी प्रकार के होंगे, लेकिन मुझे यहाँ ध्यान देना है कि कलेक्टर को मुझे रिवर्स बायस देनी है, एमीटर को फॉरवर्ड, तो इसलिए एमीटर को प्लस से जोड़ा है, कलेक्टर को माइनस से जोड़ा है। पुनः बायसिंग वोल्टेज यहाँ पर बेस को चूंकि बायसिंग वोल्टेज अब दी गई है एमीटर की बजाय, इसलिए ये वी बी बी हो गया। यहाँ पुनः कलेक्टर को बायस दी गई है इसलिए ये वी सी सी हो गया है, और एमीटर दोनों में कॉमन है इनपुट और आउटपुट में। यहाँ भी, यहाँ अगर हम देखें एन पी एन के लिए भी तो एमीटर दोनों में कॉमन है, इनपुट में भी और आउटपुट में भी। तो इसमें इनपुट टर्मिनल पे कौन सा आया, बेस और एमीटर, यानी बी ई। यहाँ पे क्या था, ई बी, तो थोड़ा सा अंतर है, ये बात आप ध्यान रखें कि यहाँ पे ई बी यानी कॉमन जो था टर्मिनल उसको हम बाद में लिख रहे हैं। इसी तरह यहाँ पे जो कॉमन टर्मिनल एमीटर है उसको बाद में रखा गया है। और यहाँ पे वी सी ई, यहाँ पे क्या था, वी सी बी। तो यहाँ पर जो डेवलप्ड वोल्टेज है वो किसको दे रहे हैं, वी सी ई से लिख रहे हैं, बेस और एमीटर के बीच डेवलप वोल्टेज वी बी ई, बहने वाली धारा आई बी हो गई अब इनपुट पे और आउटपुट पे हो गई आई सी। तो अब यहाँ से इसी तरह P N, N P N के लिए देखें तो एमीटर बेस को फॉरवर्ड बायस, इसलिए पी है ये एन है इसलिए पॉजिटिव और नेगेटिव से जोड़ा है। ये दोनों अब स्थितियों में एन एन है, लेकिन इसको रिवर्स बायस देनी है, इसको फॉरवर्ड, इसलिए प्लस और माइनस से जोड़ा है। बायसिंग वोल्टेज वी बी बी, यहाँ biasing voltage V C C, developed voltage base और एमीटर के बीच वी बी ई, कलेक्टर और बेस की एमीटर के बीच डेवलप्ड वोल्टेज वी सी ई, और जो बहने वाली धाराएं आई ई और आई सी।
अब हम चलते हैं उभयनिष्ठ संग्राहक परिपथ की ओर। तो संग्राहक यहाँ पे कॉमन किया गया है। यहाँ पे थोड़ा सा हमें थोड़ा ध्यान रखना है कि उभयनिष्ठ संग्राहक जो परिपथ है वो उभयनिष्ठ उत्सर्जक विन्यास के समरूप ही होता है, लेकिन यहाँ पर आपके पास जो बाइसिंग वोल्टेज है वो लगाई जाती है एमीटर पर, कलेक्टर पर नहीं लगाई जाती है। एक तरह से है तो ये कलेक्टर और एमीटर के बीच ही, लेकिन जो मापन किया जाता है वो कहाँ किया जाता है, एमीटर पे होता है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो जो एम, यहाँ पर पुनः पी एन पी है, तो ये एन है, ये पी है, फॉरवर्ड बायस दी है हमने, तो पॉजिटिव और नेगेटिव बहने वाली जो धारा है वो आई बी हो गई। और यहाँ पर जो आपके पास डेवलप वोल्टेज है वो बी वी बी सी हो गई। यहाँ पर इसको ये जो डेवलप्ड वोल्टेज है ये हमारे पास कलेक्टर को यहाँ पर हमने कॉमन कर दिया है, क्योंकि ये कॉमन से आके जुड़ा है, लेकिन बैटरी हमने कहाँ लगाई है, एमीटर और ग्राउंड के बीच लगाई है। और एमीटर में जो बैटरी लगाई है, चूँकि यहाँ से फॉरवर्ड बायस देनी है, पी है, इसलिए इसको पॉजिटिव से जोड़ा है, इसको नेगेटिव से। तो यहाँ अगर मैं ध्यान दूँ तो नेगेटिव से होकर कलेक्टर कौन सी बायस में हो गया है, रिवर्स बायस में। सिमिलरली यही काम हम यहाँ एन पी एन ट्रांजिस्टर के लिए भी देख सकते हैं। तो ये प्रकार है कि किस प्रकार से बायसिंग दी जाती है और किस प्रकार से उभयनिष्ठ आधार, उभयनिष्ठ उत्सर्जक और उभयनिष्ठ संग्राहक परिपथ बनाए जाते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जो उभयनिष्ठ होता है वो इनपुट और आउटपुट दोनों में टर्मिनल कॉमन होता है और उसी के आधार पर डेवलप वोल्टेज जो आपके पास वोल्टेज डेवलप होती है उसी आधार पर उसका सेकंड संकेतन में उसका मान लिखा जाता है। और हमेशा यहाँ ध्यान रखना है प्रचालन के लिए एमीटर बेस को फॉरवर्ड बायस, यानी एमीटर हमेशा फॉरवर्ड बायस में रहेगा, कलेक्टर को हमेशा कौन सी बायस दी जाएगी, रिवर्स बायस दी जाएगी। तो ये बात हमेशा ध्यान रख के सर्किट बनानी है। अब हम देखते हैं आगे कि विभिन्न जो अभिविन्यास हमने परिपथ खींचे हैं उनके लिए वोल्टता धारा और पोर्ट पोर्टल या नामांकन टर्मिनल की जो नामांकन परिपाटी है वो क्या है। तो ये हम अच्छे से देख चुके हैं कि दो तो इनपुट टर्मिनल हैं, दो आउटपुट टर्मिनल हैं। तो यानी कि एक तरह से इसको मैं फोर टर्मिनल नेटवर्क भी कह सकती हूँ, जिसका एनालिसिस मैं पहले देख चुकी हूँ। लेकिन इसमें एक बात मुझे ध्यान रखनी है, एक टर्मिनल कॉमन है तो इसको थ्री टर्मिनल की तरह भी हम देखते हैं। तो फोर टर्मिनल का एनालिसिस का जो हम करते हैं उसको थ्री टर्मिनल की तरह भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब मैं देखूँ उस आधार पर तो जो परिपाटी है उसको हम यहाँ देख रहे हैं। विभिन्न अभिविन्यासों में वोल्टता और धारा या पोर्ट अंकन की क्या परिपाटी है उसे हम देख रहे हैं। तो सबसे पहले है उभयनिष्ठ टर्मिनल जो है, ये उभयनिष्ठ टर्मिनल को क्या दिखाया जाता है, हमेशा क्या किया जाता है, ग्राउंड, यानी कॉमन बेस है तो बेस को क्या किया गया है, ग्राउंड से जोड़ा गया है। एमीटर कॉमन है तो एमीटर को कॉमन ग्राउंड से दिखाया गया है। सी कॉमन है तो कॉमन इसको किससे दिखाया गया है, ग्राउंड से। यानी जो कॉमन एमीटर कहती हूँ, कॉमन बेस कहती हूँ, कॉमन कलेक्टर कहती हूँ, तो जो भी कॉमन टर्मिनल है उसको ग्राउंडेड टर्मिनल से कनेक्ट किया हुआ दर्शाते हैं। निवेशी पोर्ट उभयनिष्ठ आधार है तो निवेशी में हम देख चुके हैं उत्सर्जक और आधार आता है, क्योंकि आधार तो कॉमन हो गया है तो इनपुट पर कौन सा आया, उत्सर्जक, तो और कॉमन है इसलिए उत्सर्जक आधार हो जाता है।
और उभयनिष्ठ उत्सर्जक में, उत्सर्जक चूँकि कॉमन में चला जाता है तो इनपुट पे कौन सा टर्मिनल आता है? आधार, इसलिए बेस एमीटर, निवेशी पोर्ट पर। और संग्राहक की बात करूँ तो जो निवेशी पोर्ट पर वो आएगा, वो क्या आएगा? उभयनिष्ठ आधार है, उभयनिष्ठ संग्राहक है तो आधार और संग्राहक आएगा, एमीटर चला जाता है कॉमन एक तरह से हट जाता है। अब यहाँ पे निवेशी टर्मिनल की बात करूँ मैं तो निवेशी टर्मिनल एक तरह से उत्सर्जक हो गया है, निवेशी टर्मिनल कॉमन कॉमन एमीटर में बेस है, उभयनिष्ठ संग्राहक में कौन सा है? निवेशी पर आधार। तो आपके पास ये हम सर्किट्स में भी सारे देख चुके हैं कि निवेशी टर्मिनल उभयनिष्ठ आधार में उत्सर्जक होगा, उभयनिष्ठ उत्सर्जक में उभयनिष्ठ आधार हो जाएगा और उभयनिष्ठ संग्राहक में भी क्या हो जाएगा? आधार हो जाएगा। तो इस तरह से निवेशी टर्मिनल को डिफाइन करते हैं तो निवेशी पोर्ट भी उसी आधार पर, चूँकि निवेशी टर्मिनल ई है, निवेशी जो उभय जो उभयनिष्ठ टर्मिनल है वो बी है, तो दोनों को मिला के जो वोल्टता या पोर्ट संकेतन दिए जाते हैं वो किससे दिए जाते हैं? ई और बी से। कॉमन आधार में क्या हो जाएगा निवेशी संकेत? वीईबी। उभयनिष्ठ उत्सर्जक में क्या हो जाएगा? वीबीई। उभयनिष्ठ संग्राहक में क्या हो जाएगा? वीबीसी। और निवेशी पोर्ट का अंकन के लिए कैसे किया जाता है? बेस और ये कॉमन बेस दिखाकर और एमीटर, यानी एमीटर और बेस के बीच ये कॉमन, तो निवेशी वोल्टता का अंकन होता है। इसी तरह बेस और एमीटर के बीच उभयनिष्ठ उत्सर्जक में होगा किसका अंकन? यानी वीईबी और वीबीई हो जाएगा। और उभयनिष्ठ संग्राहक में क्या हो जाएगा? बी और सी, यानी वोल्टता क्या हो जाएगी? वीबीसी। तो निवेशी धारा क्या होगी? आईईबी। दो हम संकेत लिखें तो आईईबी, चूंकि बेस कॉमन है और तो अगर मैं सिंगल संकेत लिखूंगी तो आईई होगा। उभयनिष्ठ उत्सर्जक में क्या हो जाएगा? आईबी हो जाएगा। उभयनिष्ठ संग्राहक में भी क्या आएगा? आईबी। लेकिन यहाँ बात मुझे ध्यान रखनी है, यहाँ पर उभयनिष्ठ उत्सर्जक में जो आईबी है वो आईबीई है और उभयनिष्ठ संग्राहक में जो आईबी है वो आईबीसी है। ये दोनों समान नहीं है, ये बात मुझे ध्यान रखनी पड़ेगी। इसी तरह यहाँ पे वीबीई है तो उभयनिष्ठ आधार में वी आई ई बी है, तो मुझे ये ध्यान थोड़ा सा रखना है कि आई ई बी है या आई बी ई है। अब निवेशी जो धारा है वो हमेशा क्या करती है? जो निवेशी टर्मिनल है उसमें प्रवेश करती हुई दिखाई जाती है। तो उभयनिष्ठ आधार में जो मेरा निवेशी टर्मिनल है वो अमीटर है, तो इसमें प्रवेश करती हुई धारा दिखाई है। उभयनिष्ठ उत्सर्जक में मेरा निवेशी टर्मिनल बी है, तो इसमें प्रवेश करती धारा दिखाई गई है। और उभयनिष्ठ संग्राहक परिपथ में मेरा निवेशी टर्मिनल बी बी है, तो इसमें भी प्रवेश करती हुई धारा दिखाई गई है। यानी धारा हमेशा प्रवेश करती हुई दिखाई जाती है टर्मिनल के अंदर। अब निर्गत पोर्ट की बात करूं तो उभयनिष्ठ आधार में मेरा निर्गत टर्मिनल कौन सा था? सी था। उभयनिष्ठ उत्सर्जक में भी सी था, और लेकिन उभयनिष्ठ संग्राहक में कौन सा था? उत्सर्जक संग्राहक पोर्ट था ये। तो इसलिए निर्गत पोर्ट कौन कौन सा हो जाएगा? संग्राहक आधार। यहाँ उभयनिष्ठ उत्सर्जक में कितना हो जाएगा? संग्राहक उत्सर्जक हो जाएगा। और निर्गत टर्मिनल यहाँ उत्सर्जक संग्राहक होगा कॉमन कलेक्टर में। अब निर्गत वोल्टता संकेत की बात करूं तो जो मेरे पास पोर्ट है उसी नाम से हम लिखते हैं। तो ये हो जाएगा वीसीबी। यहाँ पर हमें देखूँ तो निर्गत की बात कर रही हूँ, निवेशी पोर्ट है मेरे पास, तो पहले निर्गत पोर्ट को देख लूँ तो निर्गत पोर्ट है वीसीबी। निर्गत वोल्टता का मान क्या हो जाएगा वीसीबी। यहाँ जो निर्गत वोल्टता का मान चूंकि उभयनिष्ठ है, संग्राहक है, तो इसको थोड़ा सा हम बदल देते हैं, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो ये हो जाएगा कलेक्टर अमीटर, ये ये हो जाएगा। तो ये वीसीई हो गया, तो इसलिए वोल्टता कितनी, ये संग्राहक उत्सर्जक पोर्ट है कि सीई से लिखा जाएगा, इसलिए निर्गत वोल्टता संकेत क्या लिखा जाएगा वीसीई। यहाँ पर आपके पास उत्सर्जक संग्राहक है तो वीईसी लिखा जाएगा। तो जिस प्रकार से पोर्ट है, निर्गत पोर्ट है, उसी प्रकार से वोल्टता दर्शा दी जाएगी। अब निर्गत पोर्ट का अंकन किस किस के बीच, कलेक्टर और बेस के बीच, उस उभयनिष्ठ उत्सर्जक के लिए किसके बीच, कलेक्टर और अमीटर के बीच, उभयनिष्ठ संग्राहक के लिए किसके बीच, एमीटर और कलेक्टर के बीच। तो ओवरऑल अगर आप इसी तरह निर्गत संकेत धारा संकेत देखें तो प्रवेश करती हुई दिखाई जाती है धारा हमेशा टर्मिनल में, तो यहाँ सारी प्रवेश करती हुई धाराएं दिखाई जा रही हैं। धारा कौन सी होगी, यहाँ पर आईसीबी होगी, यहाँ पर आईसीई होगी, यहाँ पर आईईसी होगी। तो यहाँ पर एक बात ध्यान रखें, अगर मैं सिंगल से दिखाऊंगी तो इसको आईसी दिखाऊंगी, इसको आईई दिखाऊंगी, इसको भी क्या दिखाऊंगी, आईई दिखाऊंगी। तो एक बात ध्यान रखनी है कि जो निवेशी धाराएं हैं वो निर्गत में प्रवेश करती हुई दिखाई जाती हैं, इसी प्रकार से जो निर्गत धाराएं हैं वो निर्गत पोर्ट पर प्रवेश करती हुई दिखाई जाती हैं और जो कॉमन टर्मिनल है उसमें प्रवेश करती हुई या निकलती हुई धारा नहीं दिखाते हैं। उसकी गणना कैसे की जाती है, I C is equal to I C is equal to I E minus I B, या फिर हम इसको ये कह सकते हैं I E is equal to I C plus I B से उसकी गणना की जाती है। अब जो बायस वोल्टताओं के संकेत हैं वो हम पहले देख चुके हैं कि अगर कॉमन बेस है तो कॉमन बेस में जो है वो जो स्रोत को वोल्टता दी जाएगी इसलिए वो ई ई से लिखी जाएगी। उभयनिष्ठ उत्सर्जक में निवेशी पर जो वोल्टता स्रोत की वोल्टता दी जाएगी वो बेस पे दी जाएगी इसलिए वी बी बी से लिखी जाएगी। और कॉमन एमीटर में स्रोत वोल्टता चूंकि इनपुट वोल्टेज बेस को दी जाएगी इसलिए वो ई बी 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 से लिखी जाएगी। और जो निर्गत परिपथ है वो कॉमन बेस में कलेक्टर को वोल्टता दी जाती है इसलिए वीसीसी होगी स्रोत वोल्टता। उभयनिष्ठ उत्सर्जक में भी कलेक्टर को वोल्टता दी जाती है इसलिए वो वीसीसी होगी, लेकिन कॉमन कलेक्टर में किसको दी जाती है, एमीटर को दी जाती है इसलिए वो होगी वीईई होगी। ये बात ध्यान रखें कि आपके पास जब हम बायस वोल्टताओं का अंकन करते हैं तो उभयनिष्ठ टर्मिनल का संकेत नहीं लेते हैं, लेकिन जब ट्रांजिस्टर में डेवलप्ड वोल्टेज की बात करते हैं एमीटर, बेस या कलेक्टर के अक्रॉस, तब हम एक टर्मिनल कॉमन दर्शाते हैं और एक टर्मिनल वो दर्शाते हैं जिस पर अंकन किया जा रहा है वो निर्गत है या निवेशी है, उस आधार पर उस पदांक का मान, उस संकेत का मान लिखा जाता है। तो एक बार फिर से मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर इस परिपथ से अगर मैं समझूं तो इस परिपथ से अगर आप देखेंगे तो आपके पास निवेश, ये उभयनिष्ठ आधार के लिए अब आपको मैं बता रही हूँ। तो उभयनिष्ठ आधार में जो निवेश पे है वो एमीटर और बेस है, निर्गत पे कलेक्टर और बेस है, इसलिए जो बायस वोल्टता है एमीटर को दी जा रही है, इसलिए वी ई से लिखी जा रही है। यहाँ बायस वोल्टता कलेक्टर को दी जा रही है, इसलिए वीसी से लिखी जा रही है। जो डेवलप्ड वोल्टेज हैं उनमें कॉमन टर्मिनल का उल्लेख है, यानी बेस का उल्लेख है। तो इनपुट टर्मिनल कहाँ है? ईबी के बीच है, इसलिए डेवलप्ड वोल्टेज का लिखी जा रही है वीईबी। यहाँ पे डेवलप्ड वोल्टेज कितनी लिखी जा रही है आउटपुट पर? वीसीबी। प्रवेश धारा करती हुई दिखाई जा रही है निर्गत पे भी और निर्गत पे भी और निवेशी पे भी, निवेशी पे धारा आईई, निर्गत पे आईसी। इसी तरह अगर आप देखें उभयनिष्ठ उत्सर्जक के लिए, तो उभयनिष्ठ उत्सर्जक में जो बायसिंग वोल्टेज दी जा रही है इनपुट पर वो बेस को दी जा रही है, इसलिए वीवीबी। यहाँ पर बायसिंग वोल्टेज आउटपुट में कलेक्टर को दी जा रही है, इसलिए वीसीसी से लिखी जा रही है। डेवलप्ड वोल्टेज जो कि कॉमन एमीटर है, इसलिए वीबीई से लिखी जा रही है, क्योंकि बी और ई के मध्य वोल्टेज डेवलप हो रही है, यहाँ पर सी और बी के मध्य डेवलप हो रही है, इसलिए वीसीई से, यानी यहाँ कॉमन टर्मिनल का हम उल्लेख कर रहे हैं। और पहला संकेत वो बता रहा है जिस पर वोल्टता डेवलप हो रही है, यानी वीबीई निवेशी वोल्टता। ये निवेशी टर्मिनल है, ये निर्गत टर्मिनल है। निवेशी धारा भी प्रवेश करती हुई, निर्गत धारा भी प्रवेश करती हुई दिखाई जा रही है। तो आई बी यहाँ पर चूंकि बेस टर्मिनल है, यहाँ पे आई सी क्योंकि कलेक्टर टर्मिनल है। अब यहाँ हम देखें उभयनिष्ठ संग्राहक में जो है, जो बेस वोल्टता यहाँ पर जो बायस से वोल्टता यानी स्रोत वोल्टता दी जा रही है वो बेस को दी जा रही है, इसलिए वीबीबी। यहाँ पर स्रोत वोल्टता दी जा रही है कलेक्टर को ना देके किसको दी जा रही है, एमीटर को, इसलिए ये कहलाती है वीईई। अब यहाँ पर आपके पास जो डेवलप्ड वोल्टेज है वो है वीबीसी, क्योंकि इसमें अब कॉमन टर्मिनल का उल्लेख है, बेस और एमीटर के बीच, बेस और कलेक्टर के बीच डेवलप्ड है तो वीबीसी। यहाँ पर एमीटर और कलेक्टर के बीच डेवलप है तो वीईसी। प्रवेश धारा करती हुई कितनी दिखाई जा रही है, आईबी। यहाँ पर धारा प्रवेश करती है क्योंकि इसको हम लगभग उभयनिष्ठ उत्सर्जक के ही रूप मानते हैं, इसलिए इसको किससे दिखाते हैं, आईई से। तो इस तरह से हम दिखाते हैं धाराओं और वोल्टताएं किस प्रकार से दर्शाई जाती हैं, किस प्रकार से बाइसिंग दी जाती है एमीटर को, बेस को, कलेक्टर को, पीएनपी ट्रांजिस्टर में और एनपीएन ट्रांजिस्टर में। धन्यवाद।